अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें डंगल प्ले अब बूल ये क्या कर रही हूँ ऐसे लेकर जाओ इसे भिग्रे नवाब हमारे परिवार को उस दुष्ट लाली से बचाने के लिए अगर हमें हनुवान जी भी बनना पड़े ना तो हम बन जाएंगे कंदे पर नहीं सही लेकिन हम इस ऐसे गले लगा कर तो चोड़ सकते हैं ना अब यही रुकिए हम लेकर जाते इसे वो रुको चलो अब यही रुको रुक जाएए एक मिनेट वो ती को नो हमरी ललिया की साधी में विगंड डालने वाली हटो सामने से हटो लाली ने जूट बोला है वो मा नहीं बनने वाली अग्दोल आज नहीं आज मेरी शादी और तुम्हारी बकवास पाते सुननेगा किसी को कोई इंट्रेस्ट नहीं अनमोल बकवास नहीं कर रही है अर। अर। भुब ब्ुब अरॉब यूज अर। यूँ अर। यूप अन्मोल सच बोल रही है तुम्हें अन्मोल की बात पर तो विश्वास नहीं होगा पर मेरी बात पर तो भरोसा कर सकते हो ना इलाली प्रेगनेट नहीं है यह प्रेगनेंट होने का नाटक कर रही है ताकि तुम से शादी कर सके भाया सुभे मुझे लग रहा था शायद हमारे बीच में सब कुछ ठीक हो रहा है लेकिन नहीं आप अभी भी इस अनमोल की बातों के जाल में फसे हुए है रमन रमन ये शादी के दिन भी मेरे पीछे पढ़ी है जबके तुम्हारे सामने में टेस्ट करवाया था अरे रमन बेटा तुमने तो खुद सुन ही धर कने अपने बच्चे की तुम्हारी लाली पर एसे जूटी लांचने कैसे सुन सते हो तुम ओ जुड़े लांटी तुम चुप रहो जिसके दिल में खोट हो वो नकली धड़का ने भी खरीच सकता है अलोल मैंने कहा ना बस अब और नहीं वरना मेरा हाथ उख जाएगा रजात जी हम जानते थे कि आप हमारी बातों पर विश्वास नहीं करेंगे इसलिए हम सबूत के साथ आएगे अब सारा सच ये टॉक्टर पताएगी ये टॉक्टर पताएगे ये टॉक्टर पताएगे ये टॉक्टर दॉक्टर उठीए ये टॉक्टर उठीए डॉक्टर रहने भी जी ये कुम करण की भेहन ऐसे नहीं उठेगे आप रुक्ये पकड़िये से अरे क्या कर ले अरे छोड़ों अरे छोड़ों हमार पै कौन है आप NO और मैं यहां कैसे आए सॉरी डॉक्टर हम लुग आपको लेकर आये हैं यह मेरा परिवार है और यह मेरा भाई है जिसकी आज शादी और जिस लड़की से शादी होने वाली है यह वही लड़की है जिसे हम आज सुबह सोनोग्राफी के लिए लेकर रहे थे अब बताईए आप इन सबको खास कर मेरे भाई को कि ये लड़की प्रेगनेंट नहीं है सही बोल रहे हैं ये लाली प्रेगनेंट नहीं है लेकिन ये कैसे हो सकता है आप इने इसकी सोनोग्राफी की थी ना और आप इने मुझे मेरे बच्चे की हाड़ भी सुनाई थी हम बताते हैं कि सुबह हुआ क्या था हमें ना इस लाली पहले से इशक था कि ये तो सच्वच नहीं बोलने वाली कुछ देर के लिए तो हमें भी लगा कि लाली सची बोल रही है प्योंकि हम सबने बच्चे के दिल की धड़कने सुनी लेकिन लाली के जाने के बाद हमें ये पता चला कि वो अवाज लाली के पेट में पढ़ने बच्चे की नहीं बलकि पहले से रिकॉर्ड को ही सीडी में थी हमारा शक सही निकला और हमें ये भी पता चल गया कि ये डॉक्टर लाली से मिली हुई अब देखिए कैसा है ये विश्टान जाना अगल प्ले पर टीवी से पहले